अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम अस्तर वाले सूट की कटिंग एंड स्टिचिंग करना सीखेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा आसान तरीका होगा। तो सबसे पहले मैं मेज़रमेंट आपको दिखा देती हूँ स्क्रीन पर, जो भी आपको मेज़रमेंट नज़र आ रहे हैं तो इसी के हिसाब से हम कुर्ती को कट करेंगे। आपके जो भी मेज़रमेंट हो आप अपने हिसाब से कटिंग कीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर नेट फैब्रिक टोटल दो मीटर लिया हुआ है और जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है अस्तर में जो हम यूज़ करेंगे ये सिल्क फैब्रिक है, ये भी हमने टोटल दो मीटर यूज़ किया है। तो चलिए सबसे पहले तो हम अपनी कुर्ती को फोल्ड कर लेते हैं। सबसे पहले हमें नेट फैब्रिक लेना है और कट करने का इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बताऊंगी, वीडियो को लास्ट तक देखना। सबसे पहले तो अपने जो है अपना नेट वाला फैब्रिक फ़ोल्ड कर कर रख लेना है फोर फोल्ड में। इसकी विड्थ मैंने रखी है बारह इंच की। आपकी जितनी भी फिटिंग है अपने अकॉर्डिंग आप इसको कम या ज़्यादा फोल्ड कर सकते हो। अब सबसे पहले देखिए कट वर्क है हमारे बॉटम पर, तो उसी के हिसाब से हम लेंथ लेंगे। जितनी भी आपकी लेंथ है वो आपने रख लेनी है। तो मैं यहाँ पर बत्तीस इंच रख रही हूँ। बॉटम से ही आपने लेंथ को नापना है और उसके बाद बत्तीस इंच की लेंथ या जितनी भी आपकी लेंथ हो उतना यहाँ पर निशान लगा लें, एक इंच ऐड करते हुए, जो ऊपर शोल्डर में सिलाई में जाएगा। तो मैंने पूरा ये तैंतीस इंच का कट कर लिया है। उसके बाद जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है तो इसको भी हमें फोर फोल्ड में इस तरीके से रख लेना है, चौड़ाई सेम रहेगी। अब उसके बाद ये नेट वाला फैब्रिक है, इसी के ऊपर हम रख लेंगे, अच्छे से सेट कर लेंगे और पिन उन अच्छे से लगा लेंगे ताकि ये इधर उधर बिल्कुल भी ना भागे। तो आपका कोई सा भी कपड़ा हो लाइनिंग में अगर आप सिल रहे हो तो फिर इसी तरीके से आप कटिंग कीजिएगा। अब सबसे पहले शोल्डर पर मैं निशान लगा रही हूँ, तो सिक्स इंच के मैंने शोल्डर ले लिए हैं। अब सेवन पॉइंट फाइव इंच के आर्म होल का निशान मैं लगा रही हूँ, आपका जितना भी हो अपने अकॉर्डिंग कट कीजिएगा। अब सबसे पहले आपने देखना है चेस्ट कितनी है, तो उसका फोर्थ पार्ट ले लेना है। तो मैं एट पॉइंट फाइव इंच की चेस्ट रख रही हूँ। उसके बाद आपने चाक का निशान लगाना है, तो चाक का निशान मैं लगा रही हूँ बारह इंच पर और बारह इंच का इस तरीके से हाफ कर लें, इंची टेप को ऐसे फोल्ड कर लें, बारह इंच पर रख लें, सेंटर पर जितना भी आता है ऐसे निशान लगा लें तो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अब उसके बाद वेस्ट जितनी भी है तो चौदह है, तो चौदह का हमने हाफ कर लिया है सेवन इंच, तो सेवन इंच पर ऐसे निशान लगा लें। अब हिप देख लें तो जितनी भी हिप है उसका निशान लगा लें, तो नाइन इंच मैं यहाँ पर निशान लगा रही हूँ, अठारह इंच है तो अठारह का हमने हाफ कर लिया है। उसके बाद ये निशानों पर अच्छे से शेप दे दें। अगर शेप फंटी है तो उससे भी आप ढाल यहाँ पर दे सकते हो, फिर या आप इंची टेप से भी ऐसे भी ढाल दे सकते हो।
और एक्स्ट्रा मैं तकरीबन एक या डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक रख रही हूँ। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से देखिए चाक का हमें सीधा निशान इस तरीके से लगा लेना है। तो ये चाक के निशान लगा रही हूँ मैं, जो भी हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है वहाँ से और जो हमारे फिटिंग है वहाँ से अपने दो लाइन ड्रॉ कर देनी है। अब जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है उस पर बिल्कुल हम उसी के हिसाब से कट करेंगे जितनी हमने अपनी कुर्ती की लेंथ ली है। उसके बाद यहाँ पर गोलाई दे दें आर्म होल पर फ्रंट एंड बैक की। कुर्ती की कटिंग अभी तक नहीं सीखी है तो चैनल पर जाकर सीख लीजिए, लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो हमने अभी अब कुर्ती को कट कर लिया है, हमारा अस्तर भी साथ ही साथ कट हो गया है। अब उसके बाद क्या करना है, जो आपका अस्तर वाला फैब्रिक है और वहाँ से पिन निकाल लें और यहाँ से बंद जो हिस्सा है उसको ओपन कर लें ऐसे। तो ये हिस्सा ओपन हो गया है। अब ये लाइनिंग वाला फैब्रिक हमें हटा देना है। अब हमें नेट वाला फैब्रिक लेना है जो कि हमने कुर्ती को कट कर कर रखा है। अब सबसे पहले यहाँ पर आपने निशान लगाने हैं अपने नेक का। तो यहाँ पर नेक की विड्थ मैं रख रही हूँ ढाई इंच की। ऐसे निशान लगा लें, आपको जितना भी रखना हो उतना निशान लगा लें। लेंथ अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, कम या ज़्यादा कर कर। तो मैं यहाँ पर सिक्स इंच की लेंथ रख रही हूँ नेक की। बिल्कुल नॉर्मल जो नेक होता है सिक्स इंच का ही रहता है। अगर आपको बड़ा पहनना है तो और ज़्यादा कर सकते हो। अब यहाँ पर राउंड शेप दे रही हूँ मैं। उसके बाद बैक नेक भी हम साथ ही साथ कट कर लेंगे। तो बैक नेक में यहाँ पर फाइव इंच की लेंथ रख रही हूँ। तो साथ ही साथ हमने दोनों निशान लगा लिए हैं। अब सबसे पहले आपने बैक नेक कट करना है, ऊपर वाला जो हमने निशान लगाया है वो कट कर लेना है। अब कट करने के बाद यहाँ से आपने कुर्ती को बैक साइड निकाल देना है। जो बैक साइड का हिस्सा है हमारा ये हमने निकाल देना है इस तरीके से, और जो फ्रंट वाला पार्ट है उसको दोबारा से फोल्ड कर कर ऐसे रख लें। तो उसको अच्छे से सेट कर लें और सेट करने के बाद देखिए जो हमने निशान लगाए हैं, अब हमें फ्रंट पार्ट का नेक कट करना है। तो ये हमने सिक्स इंच का निशान लगाया था, सिक्स इंच पर इस तरीके से कट कर दें। उसके बाद जो हमारे आर्म होल हैं फ्रंट पार्ट के, जो हमने गोलाई दी थी अभी आर्म होल पर, वो अपने कट कर देने हैं। तो चलिए मैं कट कर देती हूँ। तो मैंने यहाँ से आर्म होल की गोलाई कट कर दी है। अब क्या करना है, आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपने क्या करना है, जो अभी हमने अस्तर वाला फैब्रिक कट किया था इसके साथ ही साथ वो आपने एक पार्ट ले लेना है। तो ये फ्रंट पार्ट मैंने ले लिया है। अब इसमें फ्रंट एंड बैक कोई सा भी नहीं है क्योंकि हमने आर्म होल कट नहीं किए हैं अस्तर वाले फैब्रिक पर। तो कोई सा भी उठाकर ऐसे आपने इसको अच्छे से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद केवल हमें गले पर सिलाई लगानी है। उल्टी साइड से ही आपने नेट वाला फैब्रिक रखना है और गले पर सिलाई लगा देनी है। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और सिलाई लगाने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ से ये कट कर लेना है। आप चाहें तो इसको पूरा अच्छे से सेट कर लेते हैं इसी के ऊपर कच्चे धागे से सेट कर कर, और उसके बाद आप बुकरम पर अगर नेक बनाना चाहते हो तो बुकरम पर भी नेक बना सकते हो, बट इस तरीके से बनाना चाहते हो तो ये सबसे बेस्ट तरीका है, तो इस तरीके से भी आप बना सकते हो। अब यहाँ पर कट्स लगा लें ताकि हम इसको फोल्ड करें तो कोई भी झोल वगैरह ना आए। अब इसको देखिए हम सीधी साइड को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद पूरी कुर्ती को हम अच्छे से सेट कर लेंगे।
तो ये हमारा नेक इस तरीके से बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें ना ही आपको हैंड स्टिचिंग करने की ज़रूरत है, ना ही कुछ और। तो अच्छे से ये सेट करने के बाद आपने क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर सिलाई लगानी है और यहाँ पर कच्चा कर लेना है बड़े बड़े टाकों से। तो मैंने अभी कुर्ती पर कच्चा कर लिया है, हमने ये पार्ट अच्छे से फ्रंट पार्ट है जो अच्छे से हमने सेट कर लिया है। यहाँ पर मैंने कच्चे धागे से सिलाई की हुई है। अब जो हमारा अस्तर वाला फैब्रिक था तो हमने उस पर कटिंग नहीं की थी आर्म होल पर, तो वो उसको अब कर लें यहाँ से। बहुत ज़्यादा आसान तरीका है इस तरीके से, चाहे कैसा भी आपके पास कपड़ा हो, जो आप अस्तर वाला सूट हो, इसी तरीके से सिलना इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा। ऐसे ही आपने बैक पार्ट तैयार कर लेना है, नेक कट कर लिया है हमने और उसके बाद यहाँ पर सेम तरीके से इसको सेट कर लिया है। सेट करने के बाद अब आप यहाँ पर सिलाई अच्छे से लगा सकते हो। गले पर सिलाई लगा दें जो हम शोल्डर सिलते हैं, और उसके बाद जो भी आपकी फ़िटिंग है वो फ़िटिंग कर लें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पर हम इसको फुल स्टिच कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से आपने चाक वगैरह फोल्ड कर लेने हैं और अंदर का बॉटम हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो सेम तरीके से जैसे हम नॉर्मल कुर्ती सिलते हैं उसी तरीके से हमें ये भी सिल लेना है। तो चलिए अब मैं स्लीव्स बता देती हूँ किस तरीके से कट करना है। तो ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है, इसको ऐसे फोल्ड करें और जो ये हमारा बॉटम है जिस पर ये कढ़ाई है तो इसको हटा दें यहाँ से, हम इसको बाद में लगाएंगे। अब क्या करना है, इसको आपने फोल्ड कर लेना है कपड़े को और जो सादा वाला फैब्रिक है, प्लेन फैब्रिक है, उसको ऐसे ही रहने दें, उसको फोल्ड ना करें। और जब ये फोल्ड हो जाएगा तो इस हिस्से को आप निकाल दें। निकालने के बाद अपने हिसाब से चौड़ाई को फोल्ड कर लें, जितने भी आपके आर्म होल फिक्स आते हों उसी के हिसाब से ये फोल्ड करना है और बाकी का फैब्रिक कट कर देना है। तो सेम तरीके से हम स्लीव्स कट करेंगे, लाइनिंग वाला फैब्रिक साथ ही लेकर हम चलेंगे और इसको ऐसे कट कर दें। अब जो हमने बॉटम कट किया था उसको ऐसे फोल्ड कर लें। अगर हम इसको कट ना करते तो ये हमारी स्लीव्स में आ नहीं पाता, तो इसलिए मैं अलग से ये लगा रही हूँ। अब स्लीव्स की लेंथ मैं यहाँ पर सोलह इंच की रख रही हूँ और थ्री इंच का यहाँ पर निशान लगाएंगे। जैसे कि हम नॉर्मल स्लीव्स कट करते हैं उसी तरीके से मैं ये स्लीव्स कट कर लूँगी। मोरी में रख रही हूँ फोर इंच की और ऐसे आर्म होल पर और मोरी को इस तरीके से मिला दें और यहाँ से ये कट कर दें। जब ये कट हो जाएगा तो एक दूसरे के साथ इसको अटैच कर दें। देखिए लाइनिंग वाले फैब्रिक में हम इसको ऐसे कच्चे धागे से सिलाई कर लेंगे और सिलाई करने के बाद इसको बॉटम है जो अलग-अलग कर लें, दो हिस्से कर लें। उसके बाद यहाँ पर हम इसको ऐसे जोड़ लेंगे। स्लीव्स को पूरा सिल लें और सिलने के बाद कुर्ती में अटैच कर दें। कुर्ती में अटैच करने के बाद फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया है। देखिए बॉटम हमने यहाँ से फोल्ड कर लिया है, अंदर वाला फैब्रिक, और चाक वगैरह फोल्ड कर लिए हैं। और फोल्ड करने के बाद ये फाइनल लुक आपको दिख रहा है। तो ऐसे ही आप सिल सकते हो कुर्ती को। ये है हमारा गरारा, तो इसके साथ मैंने गरारा बनाया है। फुल वीडियो गरारा की मैंने पहले ही अपलोड कर दी है, तो जाकर ज़रूर से देख लें। अब मैं मिलती हूँ आपसे किसी और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।